बहुत साल पहले की कहानी है। एक छोटी सी कुटिया में एक चमत्कारी महाराज रहते थे। लोगों को चमत्कारी विद्या सिखाते थे। उनका यहाँ तीन बालक में खूब मित्रता थी। आज तीनों ने एक एक करके चमत्कारी विद्या सीख लिया है। कथन मरे हुए प्राणी की हड्डियां जोड़ के ढांचे के आकार दे देते हैं। चरम हड्डी के ढांचे में मांस और चमड़ी लगा सकते हैं। प्रणय किसी भी मरे हुए प्राणी में प्राण देकर जीवित कर सकते हैं। इसीलिए तीनों अपने गुरु से आशीर्वाद लेकर अपने अपने घर को चल दिए। पर सीखी हुई विद्या को लेकर तीनों का बड़ा घमंड था। तीनों एक डरावनी घने जंगल से गुजर रहे थे। अचानक तीनों को जंगल में पड़े कुछ हड्डियां दिखाई दी। तभी अपनी विद्या को दिखाने का घमंड तीनों पर उमड़ पड़ा। चरम बोले,
लो, आज हम तीनों अपनी विद्या का परीक्षण करके देखते हैं कौन सबसे अच्छा है। अर्तन, क्या तुम बोल पाओगे ये हड्डियाँ किस जानवर का है?
बोलना क्या है, मैं हड्डियां को जोड़कर दिखा सकता हूँ। तुम चरम चमड़ी लगाकर देख लेना किसका शरीर है।
क्या हम यह सही कर रहे हैं?
अरे डरो मत प्रणय, कुछ गलत नहीं होगा।
मैं क्यों डरूं? तुम्हें जो करना है करो।
देखने में तो ये शेर की लग रही है, फिर भी चरम अब तुम्हारी बारी है, तुम मांस और चमड़ी लगाकर दिखाओ।
तुमने सही कहा था अर्तन, ये शेर का ही शरीर है। मैंने अपनी विद्या का प्रयोग करके दिखाया। आप प्रणय, तुम इसमें प्राण डालकर इसको जीवित करके दिखाओ।
तुम दोनों को मैं फिर से बोल रहा हूँ, यह करना सही नहीं होगा।
प्रणय, जब तुम्हारी बारी आई तो तुम डर गए। अगर नहीं कर सकते हो तो हार मान लो।
ठीक है, मैं कर रहा हूँ।
शेर तो जिंदा हो गया, तुम पीछे आ जाओ प्रणय।
ये शेर तो कितनी साल का भूखा लग रहा है, कहीं ये ना हमको ही मार के खा जाए।
ये तो हमारी तरफ ही देख रहा है, चलो भागो इससे पहले कि हमें पकड़ ले।
मैंने तुम दोनों को पहले ही बोला था ऐसा मत करो।
बचाओ
बचाओ बचाओ
बचाओ बचाओ बचाओ
बचाओ बचाओ बचाओ बचाओ
बचाओ बचाओ बचाओ बचाओ।
बचाओ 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 बचाओ।
बचाओ बचाओ।
अंत में शेर ने तीनों घमंडी बालकों को मारकर जंगल के अंदर चला गया। इसीलिए दोस्तों, कभी भी अपने काम को लेकर ज़्यादा घमंड नहीं करना चाहिए। ज़्यादा घमंड का परिणाम कभी अच्छा नहीं होता। सोच समझकर और सही जगह इस्तेमाल करना चाहिए।